बच्चों, today we are going to discuss about worksheet number 34 of class 8. Topic of this worksheet is monomial, binomial, polynomials, equal and unequal terms. उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो देखिए, पहला इसमें जो दिया हुआ है, इसमें कह रहा है Priya and Riya two twins were celebrating their birthday together today. Both of them called many of their friends on birthday and both cut together and gave some return gifts to all of them, all of their friends. रिया और प्रिया दो जुड़वा बहनें हैं, एक साथ उनका बर्थडे मनाया जा रहा है, एक साथ केक काटी और उसके केक कटने के बाद उसको रिटर्न गिफ्ट देना है अपने दोस्तों को, तो उसके बारे में कह रही है। अब their mummy put lots of pen, pencils and eraser packet in bag. बहुत सारे पेन और पेंसिल उस बैग में रखी। The specially of those packets, packet बना रही है, was that of price of pen was as much as the number of pens in that packet. एक पैकेट में उतने ही पेन रख रही है जितनी उसकी कीमत है, ठीक है। और similarly the price of a pencil was as much as the number of pencils were in packet. उतने ही पेंसिल एक पैकेट में रख रही है जितनी पेंसिल की कीमत है। और इसी तरह इरेजर भी उतने ही रख रही है जितनी इरेजर की कीमत है एक डब्बे, एक पैकेट में। अब उसके अलावा भी क्या करती है Priya, now Priya open some pencil, pens and eraser. उसके अलावा ये पैकेट में तो बना ही था, उसके अलावा भी कुछ लूज में पेन, पेंसिल और इरेजर उस पैकेट में, उस झोले में डाल देती है जिसमें से वो अब उसको देना है। Riya mother closed her eye. अब रिया की मम्मी अपनी आंख बंद कर रही है और सबको उसमें से ले करके कुछ ना कुछ उसको दे रही है। Started giving gifts to the childrens from bags. The Priya got mathematical games and he said, she said. अब प्रिया जो है, प्रिया की मम्मी आँख बंद करके सबको देना चाह रही है, जा रही है। तो अब प्रिया को उसमें भी एक मैथमेटिकल गेम सूझ गया। अब देखिए क्या सूझा उसको मैथमेटिकल गेम। लेट, अब उसने मैथमेटिक्स की तरह सोचा, let's the cost of one pen is x, एक पेन की कीमत एक्स है तो पैकेट के पेन की कीमत क्या हो जाएगी, जितने पेन थे उतने ही उसमें पेन रखे गए तो एक्स का एक्स से मल्टीप्लाई, तो यानी एक्स स्क्वायर। उसी तरह जितने पेन, एक पेन पैकेट की कीमत होगी एक्स स्क्वायर। उसी तरह जितने ही पेंसिल थी, पेंसिल को उसने वाई माना तो एक पेंसिल पैकेट की कीमत हो जाएगी, प्राइस हो जाएगी वाई स्क्वायर, क्योंकि उतने उसमें जितने पेंसिल थे उतने ही पेंसिल की कीमत भी थी। उसी तरह इरेजर का, एक इरेजर का जेड और बहुत सारे इरेजर जब एक साथ थे तो ये हो जाएगा जेड स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब जितने उसमें थे उतने ही उसमें इरेजर की कीमत थी, तो ये हो जाएगा जेड स्क्वायर। अब बात करते हैं जो दिया हुआ अगली प्रॉब्लम दिया हुआ है, माला, माला रिसीव, माला को मिला चार पेन पैकेट, तो एक पेन की कीमत क्या थी, Z S X square pen packet की, और दो लूज पेन तो टू वाई पेंसिल और तीन इरेजर पैकेट, तो इरेजर का पैकेट यहाँ पे जेड इरेजर का पैकेट है तो यहाँ पे जेड स्क्वायर होना चाहिए था, छूट गया है। तो four x square plus two y plus three z square, तो ये मोर देन टू टर्म से प्लस या माइनस लग करके टर्म्स बनता है, तो ये पॉलिनोमियल हो गया। इसी तरह दूसरा है Shweta received two pencils less than four pencils packet, तो फोर पेंसिल पैकेट की कीमत क्या हो जाएगी, फोर वाई स्क्वायर, उसमें से दो पेंसिल कम है तो माइनस टू वाई, तो ये टू टर्म से तो बाइनोमियल। और तीसरे को मिला, श्याम को मिला फाइव जेड, मतलब इरेजर का पैकेट, तो फाइव जेड स्क्वायर, ये मोनोमियल हो गया। इसको मिला तीन पेन, तो तीन एक्स हो जाएगा। इसको यदि हम तीन एक्स हो जाएगा इस, तीन एक्स, पाँच पेंसिल प्लस पाँच वाई और छः इरेजर प्लस सिक्स जेड, ये भी तीन तो पॉलिनोमियल। इसमें मिला टू पेन पैकेट तो टू एक्स स्क्वायर, तीन पेन्स, तीन लूज पेन भी तीन एक्स, फाइव इरेजर्स तो फाइव जेड। दूसरे को मिला Vikas received three pencil packet तो three X three Y pencil packet की कीमत थी वाई वाई स्क्वायर, और ये नाइन पेंसिल तो इसको मिला नाइन पेंसिल की कीमत है वाई, और तीन इरेजर पैकेट तो तीन इरेजर का पैकेट, तो इसमें दो टर्म है तो बाइनोमियल इसमें लिखेंगे, ये एक टर्म है तो मोनोमियल और इसमें तीन टर्म है तो इसको पॉलिनोमियल लिखेंगे। अब अगला कह रहा है जो कि आगे कह रहा है इसमें से from the table write five example of like और अनलाइक टर्म। तो लाइक और अनलाइक टर्म देखिए यहाँ पे जो है यहाँ पे यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है, तो ये लाइक टर्म हुआ फोर एक्स स्क्वायर और टू एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे लिख सकते हैं four x square two x square. इसी तरह यहाँ पे टू वाई है और यहाँ पे भी टू वाई है, two y minus two y और आगे भी वाई, ये फाइव वाई, ये सारे लाइक टर्म हैं, नाइन वाई और z five z six z five z y square वाला, तो ये लाइक टर्म है। अनलाइक इसमें से जो मिस मतलब इधर फोर एक्स स्क्वायर और इधर टू वाई, ये अलग अलग है इसमें, तो ये कौन वेरिएबल टर्म्स अलग अलग हो तो ये अनलाइक होगा, तो इसमें से आपको टेबल बना करके उसमें सेलेक्ट करना है। आगे कह रहा है Vikas, Vikas gave fifty one R S fifty one gift to Priya and Riya, Priya और रिया को 51 गिफ्ट दिए, तो ये भी पॉलिनोमियल्स हो सकता है। यस, ये भी पॉलिनोमियल हो सकता है। अब एक ही टर्म है तो एक ही टर्म को हमने क्या नाम दिया था, मोनोमियल, तो ये भी तो मोनोमियल ही है। इसको हम पॉलिनोमियल के रूप में भी लिख सकते हैं यदि हम लिखना चाहें तो।
वाई की टर्म ज़ीरो भी बना करके लिख सकते तो ये फिफ्टी वन और एक्स पावर ज़ीरो कर दी, किसी का भी पावर ज़ीरो होता है तो उसका वैल्यू वन होता है तो ये हो गया, ये एक ही टर्म है तो ये पॉलिनोमियल इसमें लगा भी सकते हैं, ज़ीरो एक्स स्क्वायर और ज़ीरो वाई स्क्वायर, इस तरह से भी लगा करके बनाते ठीक है। तो ये कह रहा है जो कि ये आप कैसे लिख सकते हैं फिफ्टी वन और एक्स की पावर ज़ीरो तो या इतना भी लिख देंगे तो यही होगा। अब कह रहा है जो कि मोनोमियल बाइनोमियल क्या कहेंगे, यदि the expression which have only one terms is called monomial. यदि प्लस माइनस लग करके टर्म्स नहीं बढ़ाया घटाया गया तो मोनोमियल कहलाता है। बाइनोमियल जिसमें टू टर्म, बाइनोमियल जिसमें मोर देन टू टर्म्स हो उसको कहते हैं पॉलिनोमियल। ये लाइक टर्म जिसमें टू और more terms which have same variable, variable same हो उसको लाइक टर्म। अनलाइक टर्म जिसमें अनलाइक टर्म हो, जैसे सिक्स वाई और इधर सिक्स जेड, तो ये वेरिएबल अलग अलग है तो ये अनलाइक टर्म हो गया। लेकिन सिक्स वाई और थ्री वाई दोनों में वाई वाई एक जैसा है तो ये हो गया आपको लाइक टर्म। ठीक है बच्चों, अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।